ओम वंदे गौ मातरम् मित्रों, ब्रह्मलीन संतश्री डोंगरेजीमहाराज द्वारा रचित ग्रंथ श्रीमद्भागवतरहस्य का हम पठन कर रहे हैं। मित्रों, हम द्वितीय स्कंध में प्रवेश कर चुके हैं। अभी तक हमने सुना कि किस तरह राजा परीक्षित को ऋषि श्रृंगी श्राप देते हैं और वो सब कुछ छोड़ छाड़ कर, राजपाट छोड़ छाड़ के गंगा किनारे चले जाते हैं और वो अनशन में लग जाते हैं, क्योंकि उनको अब उन्होंने अन्न जल सब कुछ त्याग दिया, क्योंकि जब पता है सात दिन बाद मृत्यु होने वाली है तो ढूंढ रहे हैं कोई ऐसा मार्ग बता दे कि सात दिन में मुझे मुक्ति मिल जाए। तो ऋषिगण तो उसे उन्हें उपदेश नहीं देते हैं, किंतु ईश्वर की प्रेरणा से शुकदेव जी आते हैं और वो शुकदेव जी के सामने अपने मन का प्रश्न रखते हैं। उत्तर के रूप में शुकदेव जी उन्हें ध्यान धारणा आदि क्या विधि है वो सारी बातें जानकारी देते हैं। वो हमने पिछले अंक तक देखा। अब हम आगे बढ़ते हैं। तो पहले मंगलाचरण कर लें। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवाय। जय श्री कृष्ण। मित्रों, आप जिस किसी देवी देवता की उपासना करते हैं, जिनसे अपनी इच्छाएं पूरी करवाते हैं, उनका नाम एक बार कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखिए, क्योंकि जितने लोग कमेंट करते हैं वो दूसरे लोगों की कमेंट भी पढ़ते हैं, हम भी पढ़ते हैं, तो उतनी बार अधिक बार आप अपने ईश्वर का नाम ले पाएंगे। ये उसको फैलाने की बात है, तो आप ये काम कर सकते हैं। चलिए आज का पाठ आरंभ करते हैं। भगवत भक्ति के प्राधान्य रूप का निरूपण। लोग परमात्मा को धन देते हैं, किंतु वे तो मन मांगते हैं। व्यवहार तो करो, किंतु ईश्वर में, कृष्ण में मन रखकर करो। पनिहारी ने पानी से भरे घड़े को सिर पर रखकर बातचीत करती हुई चलती हैं, फिर भी उनका ध्यान सिर पर रखे हुए घड़ों में रहता है कि कहीं वे गिर ना पड़े। इसी तरह संसार में व्यवहार करते समय भी हमेशा ईश्वर का स्मरण भी करते रहो, जगत के पदार्थों में आसक्त ना रहो। यहाँ एक बात और बता दूं मित्रों, जिनको पानी सर पे रख के चलने की आदत होती है वो कैसे भी चल लेते हैं, क्योंकि मैंने ये काम खुद भी किया है और हमारे आसपास जो मैं गांव में रहती थी तो मैंने करते भी देखा है, और आप मेरी उम्र की होंगे तो आपने गांव में किया होगा और हमसे बड़े हैं तो आपने पक्का किया होगा। पर एक बात और बताऊं, जिनको इसका अभ्यास नहीं होता उनके लिए एक बात बता दूं। एक बार क्या हुआ, एक मंदिर में एक महिला गई दर्शन करने, उसने देखा सब लोग बहुत अनर्गल प्रलाप कर रहे हैं, कुछ कुछ बातें कर रहे हैं, इधर उधर की बुराइयां कर रहे हैं। तो उसने पंडित जी से कहा कि पंडित जी, लोग मंदिर पता नहीं क्यों आते हैं, यहाँ फालतू की चर्चाएं करते हैं। बोले बेटा आप एक काम करो, उन्होंने एक ग्लास दिया पानी भर के, बोला इसको लेकर आपको प्रदक्षिणा करनी है और ध्यान रखो कि ये गंगा जल है, इसमें से एक बूंद भी गिरने ना पाए, अन्यथा तुम्हें पाप लगेगा। उसने कहा ठीक है गुरुजी, और वो प्रदक्षिणा करने लगी मंदिर की। अब उसका ध्यान पूरा था कि वो कैसे जल बचाए और गिरे नहीं। वो बहुत आराम से चल रही थी और उस समय उसका ध्यान किसी की बातों पर नहीं गया। अब जब उसकी प्रदक्षिणा पूरी हो गई तो गुरुजी के पास आके बोली, ये लीजिए गुरुजी, जल मैंने बिल्कुल नहीं गिरने दिया, अब तो मुझे पाप नहीं लगेगा ना। बोले बेटा एक बात बताओ कि तुमने किस किस की बातें सुनी, कौन क्या कर रहा था? बोले गुरुजी मेरा पूरा ध्यान तो ग्लास पर था, बोले बस बेटा, आप यहाँ मंदिर में क्या करने आए हो? वो, वो निंदा चुगली करने आए तो वो कर रहे हैं, आप यदि दर्शन करने आए तो आप दर्शन में ध्यान लगाओ ना, तो आपका व्यर्थ की बातों पर ध्यान कभी नहीं जाएगा। सिंपल सी बात है। तो ये मैंने इसलिए बताया कि कई बार और तरीके से समझाना कुछ आवश्यक हो जाता है, सरलता से समझ में आ जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। विषयानंदी व्यक्ति ब्रह्मानंद को समझ नहीं पाता। ब्रह्मानंद का वर्णन कोई भी नहीं कर सकता, क्योंकि जिसको आनंद आता है वो बस फिर आनंद में मगन हो जाता है, वो किसी को बता नहीं पाता कि भाई क्या फील हो रहा है मेरे को। इसलिए ये बात कही गई है। उपनिषद में दृष्टांत दिया गया है कि शक्कर मिश्री, शक्कर यानी कि मिश्री से बनी हुई गुड़िया ने सागर की गहराई को जानने का प्रयत्न किया। अब आप सोचो, मिश्री से बनी है और सागर की गहराई जानने जा रही है, किंतु वह सागर में ही समा गई, गई सो गई, उसमें ही विलीन हो गई। जो ईश्वर में लीन हो जाता है उस जीव को ईश्वर कोई ईश्वर से भिन्न नहीं कर सकता। ज्यों-ज्यों ध्यान किया जाता है त्यों-त्यों जीव का परमात्मा में लय होता जाता है और फिर जीव का जीवत्व रहता ही नहीं है। भागवत में ज्ञान मार्ग और भक्ति मार्ग दोनों बताए गए हैं। ज्ञान मार्ग में जीव ईश्वर के साथ एक होता है और ईश्वर में विलीन हो जाता है। दूसरी ओर कतिपय वैष्णवाचार्य कुछ द्वैत रखकर अद्वैत को मानते हैं। भक्ति का आरंभ भले ही द्वैत से हो, किंतु उसकी समाप्ति तो अद्वैत पे ही होती है। भक्त और भगवान अलग नहीं रह सकते। जो जीव ईश्वर में विलीन हो गया है उसी उसे भगवान अपने स्वरूप से अलग नहीं कर सकते। उपनिषद में ईश्वर का वर्णन करते हुए कहा है, रसो वै सह, अर्थात ईश्वर रस स्वरूप है। वैष्णवाचार्य अभेद भाव में श्रद्धा रखते हैं। जल में रहने वाली मछली पानी नहीं पी सकती। इस प्रकार जो ब्रह्मरस में डूब गया वो ब्रह्मरस ब्रह्मरूप हो चुका है। वह फिर परमात्मा में परमात्मा के रसात्मक स्वरूप का अनुभव नहीं कर सकता। ब्रह्मरूप होने से जीव की दुख निवृत्ति तो होती है, किंतु वह आनंद का अनुभव नहीं कर सकता। इसको आप ऐसे समझ लीजिए कि जब ईश्वर और जीव एक हो गया है तो वो एक होने के बाद वो अलग नहीं हो सकता। तो जो अभी तक अलग होने के समय उसको जो अनुभूतियां होती थी कि क्या है, ये है, वो वो सब अनुभूति उसकी समाप्त हो जाती हैं। तो इसलिए कहा, ये बात इन्होंने कही है। तो कुछ लोग क्या कहते हैं वो भी आगे आएगा। रसात्मक और आनंदात्मक ब्रह्मा का अनुभव करने के लिए जीव को कुछ अलग रहना पड़ेगा, थोड़ा सा द्वैत रखना होगा। तब भक्त कहता है कि मैं अपने प्रभु का अंश हूँ, मैं अपने भगवान की गोपी हूँ, मुझे परमात्मा के साथ एक नहीं होना है, मुझे तो परमात्मा की सेवा करनी है, मुझे गोलोक धाम में जाना है। मतलब यदि एक हो गए तो तो हम वही हो गए, वो बात आ जाती है। अब यदि हम अलग रहेंगे तो हम नाम जाप करेंगे, सेवा करेंगे, कुछ और भाव बनाएंगे, किंतु एक होने के बाद वो स्वाद नहीं आता, वो रस नहीं आता है। ये इनका कहने का तात्पर्य है। इसीलिए वो अंश अपने आप को ईश्वर का अंश बताने लग जाता है कि हाँ मैं ईश्वर का अंश हूँ, मैं ईश्वर नहीं हूँ, क्योंकि एक हो जाने पर मैं ईश्वर हूँ, ऐसा हो जाने पर तो फिर वो गड़बड़ हो जाता है, वो आनंद खत्म हो जाता है।
भक्त जब लौकिक देह को छोड़कर अप्राकृतिक शरीर धारण करके गोलोक धाम में प्रवेश करता है तो भगवान को आनंद होता है। वे कहते हैं कि मेरा अंश मुझ में मिल गया, इसलिए भगवान उत्सव मनाते हैं। भक्ति करता तुका झाला पांडुरंग, मतलब भक्ति करते समय, किंतु तुकाराम कहते हैं कि यहाँ ये इसका अर्थ है कि भक्ति करते हुए तुकाराम पांडुरंग हो गया, यानी कि पांडुरंग ईश्वर का ही, भगवान का ही, श्री कृष्ण का एक नाम है, तो वो पांडुरंग हो गया। किंतु तुकाराम कहते हैं कि कीर्तन करने में मुझे जो आनंद मिलता है वह विट्ठल बनने से नहीं मिला। यानी कि विट्ठल बन तो गए, तुकाराम पांडुरंग बन तो गए, कृष्ण बन तो गए, लेकिन उनको वो आनंद नहीं आया जो भजन करने में आ रहा है, इसलिए वापिस वो तुकाराम बन जाते हैं। जीव ईश्वर का अनुभव कब करेगा? जब ईश्वर से भिन्न वह भिन्न रहेगा तभी वह उस रस का अनु, अनुभव कर सकेगा। वैष्णवाचार्य चाहते हैं कि जीव ईश्वर से कुछ अलग रहे। कीड़ा भंवरी का चिंतन करता हुआ स्वयं भंवरी बन जाता है, उसी तरह ब्रह्म का चिंतन करता हुआ जीव स्वयं ब्रह्मरूप बन जाता है। यह तो है कैवल्य मुक्ति, किंतु वैष्णवजन ऐसी कैवल्य मुक्ति की इच्छा नहीं रखते। वे ईश्वर की सेवा पूजा और उसका रसास्वादन करने के लिए थोड़ा द्वैत भाव रखते हैं। जो व्यापक दृष्टि में लीन हो चुका है उसे वह उससे अलग कैसे हो सकता है? पानी के जड़ या ठोस होने के कारण मछली अलग रह सकती है। पानी के जड़ या ठोस होने के कारण मछली अलग रह सकती है, किंतु जो पानी में हर तरह से डूब गया हो वह पानी का आस्वादन नहीं ले सकता। उसी तरह ईश्वर में डूबा हुआ जीव ईश्वर के स्वरूप का रस रसानुभव नहीं कर सकता। इसलिए वैष्णव महापुरुष थोड़ा सा द्वैत रखकर भगवान की सेवा स्मरण में कृतार्थ का कृतार्थता अनुभव करते हैं। अब एक भजन आपने सुना होगा, पानी में मीन प्यासी रे मोहि सुन सुन आवत हासी। मतलब पानी में भी मछली प्यासी है, मुझे सुन के हंसी आ रही है, वो कैसे प्यासी है वो यहाँ स्पष्ट होता है कि जब ईश्वर जीव ईश्वरमय हो जाता है तो उसमें भेद नहीं रहता है, अब वो उसको आनंद नहीं मिलता है, इसलिए वहाँ उसको वो प्यासा जैसा रह जाता है, इसलिए वो उससे अलग रहना चाहता है। तो ये कहने का तात्पर्य यहाँ ऐसा बनता है। हम्म यह दोनों सिद्धांत सत्य हैं। खंडन मंजन मंडन के पचड़े में मत पड़ो। गौरांग प्रभु की गौरांग प्रभु भी भेदभाव को मानते हैं, लीला भेद को मानते हैं, परंतु तत्व दृष्टि से अभेद है। अभिन्न होने पर भी उन दोनों में सूक्ष्म भेद है। एकनाथ महाराज ने भगवान एकनाथ महाराज ने भावार्थ रामायण में उस सिद्धांत को समझ समझाने के लिए एक दृष्टांत दिया है। अशोक वन में राम के विरह में सीता जी राम का अखंड ध्यान स्मरण करती हैं। सीता जी राम के ध्यान में तन्मय हैं। विरह में तन्मयता विशेष होती है। सर्वत्र राम दिखते हैं। माता जी भूल जाती हैं कि वे सीता हैं। सभी में राम का अनुभव करने वाला राम रूप बनता है, यही कैवल्य मुक्ति है। सीता जी को कई बार लगता है कि वह राम रूप हैं, वे अपना स्त्रीत्व भी भूल जाती हैं। एक बार सीता ने त्रिजटा से पूछा, त्रिजटा को माता कहती थी, वो राक्षसी थी, पर वो वहाँ उनकी एकमात्र सखी सहेली जो कह लो उनकी रक्षा करने वाली थी त्रिजटा, जो अशोक वाटिका में उनके साथ थी। तो वो सब उससे अपनी बात कहती हैं। एक बार सीता जी ने त्रिजटा से पूछा कि मैंने सुना है कि कीड़ा भंवरी का चिंतन करता हुआ स्वयं भंवरी बन जाता है, तो इसी भांति मैं राम जी का चिंतन करते करने से मैं भी यदि राम बन गई तो क्या होगा। सीता जी राम के ध्यान में ऐसी तन्मय हो जा, हो जाती हैं कि मानो वे स्वयं राम ही हो जाती हैं। ब्रह्मविद ब्रह्मैव भवति। त्रिजटा ने कहा कि सीता जी राम का रूप राम रूप हो जाएं तो अच्छा ही होगा, जीव और शिव एक हो जाए तो जीव कृतार्थ हो जाता है। सीता जी कहती हैं कि यदि मैं राम का चिंतन करती हुई राम स्वयं राम बन गई तो फिर श्री राम की सेवा कौन करेगा। सीता रहकर राम की सेवा करने में जो आनंद है वह स्वयं राम स्वरूप बनने में नहीं है। मुझे राम होने में आनंद नहीं है, मुझे तो राम जी की सेवा करनी है, उसी में आनंद है। आप समझिए कि कई बार क्यों द्वैत होता है, क्योंकि अद्वैत लोग अद्वैत भी मानते हैं, द्वैत भी मानते हैं, पर ये कितना सा भेद है ये समझना यहाँ बड़ी सरलता से आप समझ सकते हैं, ये आपको समझ में आ रहा होगा ऐसा मैं मानती हूँ। ना आए तो दो चार बार सुन लेना, समझ में आने लगेगा। सीता जी को दुख होता है कि उनका युगल भाव खंडित हो जाएगा उस स्थिति में, तो सीता राम का युगल भाव नहीं रह रह सकेगा। तब त्रिजटा ने कहा, अनन्यो अनन्यो अनन्य प्रेम होने के कारण राम जी आपका चिंतन करते हुए सीता रूप बन जाएंगे और इस तरह आपका युगल भाव जगत में अखंडित ही रहेगा। यह यही भगवती मुक्ति का भागवती मुक्ति का रहस्य है। मतलब सीता राममयी और राम सीतामयी हो जाएं तो वो वापस राम सीता तो रह ही गए ना, ये बात कहने का त्रिजटा का तात्पर्य था। वैष्णव आचार्य प्रथम द्वैत का नाश करते हैं और अद्वैत प्राप्त करते हैं, फिर काल्पनिक द्वैत बनाए रखते हैं कि जिससे जिस जिसके कारण कन्हैया की गोपी भाव से पूजा की जा सके। मतलब पहले अद्वैत उसमें एक होते हैं, उसके बाद भाई सेवा करनी है तो मैं थोड़ा दूर रहूं, क्योंकि आप वहां तक पहुंच जाते हैं, वो समझ में आ जाता, उसके बाद आप हट जाते हैं तो आपको पता रहता है कि हम क्या कर रहे हैं, तो उसमें फिर कभी भी मन में भ्रांति आने की संभावना नहीं होती। इसलिए कहा गया कि पहले एक भाव बने, उसके बाद उसमें थोड़ा सा द्वैत रखना अनिवार्य है। ये यहाँ कहने का तात्पर्य है। ज्ञानी जन ज्ञान से अद्वैत सिद्ध करते हैं या अद्वैत मुक्ति करते करते हैं। कैवल्य मुक्ति है, भक्ति भक्त भक्ति से अद्वैत सिद्ध करते हैं, यह भागवती मुक्ति है। इस प्रकार दो भक्तियों का वर्णन हुआ है। सत्रह तत्वों का शरीर सत्रह तत्वों का सूक्ष्म शरीर है। स्थूल और सूक्ष्म शरीर का नाश होने पर मुक्ति प्राप्त होती है। विचार प्रधान मनुष्य ज्ञान मार्ग का चुनाव करता है। भावना प्रधान मनुष्य कोमल हृदय होने के कारण भक्ति मार्ग का चुनाव करता है। ईश्वर से विमुख न होना ही भक, होना ही भक्ति है। सभी साधनों में भक, भक्ति ही श्रेष्ठ है। भक्ति शून्य पुरुषों के सभी साधन निष्फल हो ही रहते हैं। यानी कि जिसमें भक्ति ना हो वो कितने भी साधन कर ले ईश्वर की प्राप्ति के, वो सारे के सारे शून्य, क्योंकि ज्ञान भी भक्ति के बिना अधूरा है, ऐसा कहने का तात्पर्य। जीव और ईश्वर का मिलन कराने का साधन है कथा। भागवत में जहाँ भी भक्ति शब्द का प्रयोग आता है वहाँ तीव्र शब्द भी प्रयुक्त हुआ है। भक्ति तीव्र होनी चाहिए, बिना भक्ति के साधारण भक्ति से कुछ नहीं होता। तीव्रेण भक्ति योगेन यजेत पुरुषम परम। वैराग्य की इच्छा वाला मुमुक्षु भक्त हो तो उसे तीव्र भक्ति योग से परम पुरुष पूर्ण परमात्मा का पूजन करना चाहिए। सुखदेव जी कहते हैं कि हे राजन, मुक्ति प्राप्त करनी हो तो आरंभ में भोगों का त्याग करना ही पड़ेगा। भोगी ज्ञान या भक्ति मार्ग में आगे नहीं बढ़ सकता। भोग भक्ति में भी बाधक है और ज्ञान में भी। भोग की अपेक्षा त्याग में अनंत गुना सुख है। इंद्रिय जय इंद्रिय जन्य सुख सभी प्राणियों में एक सा ही होता है। पशु का, मनुष्य का और देव गंधर्व का त्वचेंद्रिय का स्पर्श सुख और जिह्वा इंद्रिय का रस सुख भी समान होता है। इंद्रिय सुख के उपभोग के समय जो आनंद मनुष्य को मिलता है वही आनंद पशुओं को भी मिलता है। छप्पन मन रुई की गद्दी पर वाले पलंग पर सोने वाले सेठ को जो आनंद मिलता है वही आनंद कचरे कूड़े के ढेर पर पड़े हुए गधे को भी मिलता है। इसलिए मनुष्य को इसलिए मनुष्य को चाहिए कि वह विवेक बुद्धि से भोग छोड़े। भोग में क्षणिक सुख मिलता है पर त्याग से हमें त्याग से हमेशा के लिए अनंत सुख की प्राप्ति होती है। भोग से शांति नहीं मिलती, त्याग से शांति मिलती है। पशु पंछी मनुष्य सभी के लिए इंद्रिय सुख तो एक समान ही है। मनुष्य को जो सुख श्रीखंड खाने में मिलता है वही सुख सुअर को विष्ठा खाने में मिलता है। राजन, अब ये श्रीखंड खाना और विष्ठा खाना दोनों विपरीत हैं, लेकिन हाँ आनंद की बात कहिए तो सुअर को वो आनंद वहां मिलता है, मनुष्य को श्रीखंड खाने में मिलता है। श्रीखंड आप किसी भी मिठाई को ले लो, गुजरात में एक बन, एक दही को दही का पानी निकाल के उसको मीठा बना के ठंडा करके उसको श्रीखंड के रूप में बनाया जाता है। गूगल कर लीजिए, श्रीखंड मिल जाएगा आपको कैसे बनता है। राजन, तुमने आज तक अनेकों भोगों का उपभोग किया है, अब तुम अपनी एक एक इंद्रिय को भक्ति रस का पान कराओ। इंद्रिय रूपी पुष्प तुम भगवान को अर्पित करो। राजन, धीरे धीरे संयम बढ़ाओ। श्री कृष्ण का सतत ध्यान धरना तु, मनुष्य का मात्र का कर्तव्य है। जो ईश्वर में तन्मय होता है उसे मुक्ति मिलती है। राजन, जन्म उसी का सफल हुआ जानो कि जिसे दूसरी बार माता के गर्भ में जाने का अवसर ही ना मिले। गर्भवास नरकवास है। कर्म और वासना को साथ लेकर जो जन्म लेता है उसे उसके लिए भग, भग, गर्भवास नरकवास ही है। यानी कि ईश्वर भी अवतार ग्रहण करते हैं, किंतु उनको वो पीड़ा नहीं झेलनी पड़ती, क्योंकि उनके अपने इच्छा के अनुसार वो अवतार लेते हैं। जैसे विष्णु जी के दशावतार कहे गए हैं, तो उनको पीड़ा नहीं झेलनी पड़ती है। इसलिए ऐसा कहा गया कि जो कामनाओं की पीड़ाओं से पीड़ित होकर जो पुनर्जन्म लेते हैं वो गर्भकाल की पीड़ा झेलते हैं। क्योंकि वहाँ जो कहा ना कि वहाँ गर्भ गर्भावस्था में एक शिशु कुछ इस अवस्था में रहता है, वहाँ वो सतत ईश्वर की प्रार्थना करता रहता है कि मैं भाई ऐसा करूँगा वैसा करूँगा और मुझे जन्म लेने दो, मैं आपको भूलूंगा नहीं, पर बाहर आके वो भूल जाता है। ये सब बातें किताबी हैं, पर हाँ पढ़ी हैं, पर ये कल्पना है जो भी कह लो, पर हाँ ऐसा हमने पढ़ा है। सुखदेव जी जनक राजा के राजगृह में विद्या सीखने के लिए गए। विद्या विद्याभ्यास समाप्त हुआ तो सुखदेव जी ने गुरुदक्षिणा देने की इच्छा प्रकट की। जनक राजा ने कहा, मुझे कोई गुरुदक्षिणा की इच्छा नहीं है, फिर भी तुम आग्रह करते हो तो जगत में जो वस्तु बिल्कुल अनुपयोगी है वह मुझे तुम दे दो। आजकल के लोग गुरुदक्षिणा में क्या मांगे कि भाई ये दे दो वो दे दो, महल दो महले चाहिए, धन संपत्ति चाहिए, किंतु इन्होंने कहा कि जो बिल्कुल अनुपयोगी वस्तु है जिसका कोई उपयोग नहीं संसार में, वो वस्तु मुझे लाके दो। तो अब क्या होता है, जनक राजा ने निरुपयोगी वस्तु मांग मांगी तो सुखदेव जी उसकी खोज में निकल पड़े। उन्होंने प्रथम मिट्टी उठाई तो उसने कहा कि मेरे तो कई प्रयोग हैं। पत्थर ने भी वैसा ही कहा। जो भी वस्तु उठाई वह सभी उपयोगी निकल निकल पड़ी। अंत में हार कर सुखदेव जी ने विष्ठा उठाई तो उसने भी कहा कि मैं भी उपयोगी हूँ, मनुष्य के पेट में जाने के बाद मेरी यह अवस्था हुई है, फिर भी मैं निरुपयोगी नहीं हूँ, क्योंकि विष्ठा यदि खेत में पड़ी तो खाद का काम भी करती है, सुर उसका सुअर उसका भोजन भी करता है, तो इस प्रकार से वो भी काम की है, वो भी निरुपयोगी नहीं है। सोचते सोचते सुखदेव जी ने पाया कि है देह अभिमान ही निरुपयोगी है। परमात्मा की सेवा करते हुए पुरुष और स्त्रीत्व का भान चला जाए तो गोपी भाव सिद्ध होता है और परमात्मा की नित्य लीला में प्रवेश मिल जाता है। संगम त्यक्त्वा सुखी भवेत। सुखदेव जी ने जनक राजा से कहा कि मैं अपना देहाभिमान गुरु दक्षिणा में अर्पित करता हूँ। यह सुनकर जनक राजा ने सुखदेव जी से कहा कि अब तुम कृतार्थ हो गए हो। यानी कि उन्होंने अपना देहाभिमान वो भूल जाते हैं। कहा ना कि वो ऐसे ही घूम घूमते रहते हैं, उनको ये भी भान नहीं है कि कपड़े पहने हैं नहीं पहने हैं, क्या है सब ठीक है, उनको पलक उठा के देखने की भी का भी समय नहीं, पिछले अंकों में हमने पढ़ा था। तो ऐसे हैं सुखदेव जी महाराज, क्योंकि वो देह भान भूल चुके हैं, उनको कुछ भी भान या ज्ञान नहीं रहता है। ज्ञान तो है पर भान नहीं रहता है। ज्ञान और भान में अंतर है। भान यानी कि आभास होना कि हाँ मैं ऐसा हूँ, मैं वैसा हूँ, एक अहंकार होता है भान में, पर ज्ञान वैसे ज्ञानियों को भी अहंकार ज़्यादा ही होता है कि इतना ज्ञान है मुझे, वगैरह वगैरह। चलो आगे कथा करते हैं। सुखदेव जी ने देहाभिमान छोड़ दिया। देह भान न होने के कारण ही उन्होंने मंगलाचरण नहीं किया। चौथे अध्याय में मंगलाचरण किया है। बारहवें श्लोक से साधक को कथा मार्गदर्शन, साधक को कथा मार्गदर्शन कराती है। इतना ही नहीं, सिद्ध पुरुषों को भी कथा सुनने में की आवश्यकता रहती है। सुखदेव जी कथा में भी, सुखदेव जी की कथा में पराशर जी और व्यास जी आदि बैठे थे। <coughs> पराशर ऋषि व्यास जी के पिता हैं और व्यास जी सुखदेव जी के पिता हैं। मतलब ये ऋषि, ऋषियों की आयु बहुत लंबी होती है, तो आप समझिए कि इसके अलावा और भी ऋषिगण बैठे हैं, पर इन दो का वर्णन इसलिए किया गया है कि ये कौन है उसकी स्थिति आप समझिए कि पराशर ऋषि के पुत्र व्यास जी हैं और व्यास जी के पुत्र सुखदेव जी हैं। ये स्पष्ट करिए क्योंकि पोते को सुनने दादाजी आए हैं, यहाँ कहने का भाव ये बन जाता है। द्वितीय स्कंध में अध्याय एक दो तीन में भागवत का पूर्ण सार और सारा बोध का आ गया है। राजा को जो उपदेश देना था वह इन तीन अध्यायों में विदित है। फिर उसके बाद तो परीक्षित राजा का मन विषय और मन विषय की ओर न चला जाए, इसलिए सभी चरित्र कहे गए हैं। सुखदेव जी स्तुति करते हैं। स्तुति क्या करते हैं उसको हम पढ़ते हैं। जो महान भगवत वत्सल भगवत वत्सल हैं, जो महान भगवत वत्सल हैं और हठपूर्वक भक्तिहीन साधना वाले मनुष्य जिनकी छाया का भी स्पर्श नहीं कर सकते, जिनके समान भी किसी का ऐश्वर्य नहीं, तो फिर अधिक तो कैसे ही होगा। तथा जो ऐश्वर्य मुक्त होकर निरंतर ब्रह्म स्वरूप अपने धाम में विहार कर रहे हैं, ऐसे भगवान श्री कृष्ण को मैं बारंबार नमस्कार करता हूँ। प्रेम में पक्षपात हो ही जाता है। सुखदेव जी राधा कृष्ण को दो बार नमस्कार करते हैं क्योंकि राधा जी सुखदेव जी की गुरु हैं। राधा जी ने सुखदेव जी का ब्रह्म संबंध करवाया है। इस श्लोक में राधा राधसा शब्द का अर्थ कुछ महात्मा राधा राधिका जी भी करते हैं। सुखदेव जी पूर्व जन्म में तोता थे। वे रात दिन हरे भरे निकुंज में राधा नाम का सतत रटन करते रहते थे। सुखदेव जी श्री राधा जी के शिष्य हैं। यही कारण है कि भागवत में श्री राधा जी ने जी के नाम का उल्लेख तक नहीं है। गुरु का प्रकट रूप से नाम लेना शास्त्र निषिद्ध है। भागवत के टीकाकार श्रीधर स्वामी का पांच वस्तुओं को नित्य मानते हैं। भागवत के टीकाकार श्रीधर स्वामी इन पांच वस्तुओं को नित्य मानते हैं। भगवान का स्वरूप, भगवान की लीला, पहला भगवान का स्वरूप, दूसरा भगवान की लीला, तीसरा भगवान का धाम, चौथा भगवान का काम और परिकर।
परीक्षित राजा ने पूछा कि अपनी माया से भगवान इस सृष्टि की रचना कैसे करते हैं, इस सृष्टि की उत्पत्ति की कथा कहिए। अभी उत्पत्ति, लीला, अवतार और माया और माया के प्रकार इसको हम अगले अंक में देखेंगे। तो आज का हम यहीं पूरा करते हैं। कैसा लग रहा है आपको सुनना, कमेंट में अवश्य बताइए। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवाय। जय श्री कृष्ण। धन्यवाद। वंदे मातरम।